Hello my dear students, last lecture में हमने खत्म की थी एक्सरसाइज 3.3। आज का हमारा टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस और ये पूरा लेक्चर हम देंगे इसी टॉपिक को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन से। सबसे पहली बात जो मुझे समझनी है, हमने इक्वेशंस पढ़ी हैं, हमने लीनियर इक्वेशन पढ़ी, हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पढ़ी, linear equation in one variable, two variable, cubic equations हमने पढ़ी। ये ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस क्या होती हैं? तो ऐसी इक्वेशंस जिनके अंदर Trigonometric Functions हों और कुछ कॉन्स्टेंट्स हों, उनको हम बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस। आपने मेरे मुंह से दो टर्म्स सुनी होंगी, ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशंस, Trigonometric equations. Sir दोनों में डिफरेंस क्या है? ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशंस आर दोज जिसको हम इक्वेट नहीं करते इक्वल टू जीरो, और इक्वेशन को हम इक्वल टू जीरो इक्वेट करते हैं। ये डिफरेंस है एक एक्सप्रेशन में और इक्वेशन के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन से। अब फॉर एग्जांपल मेरे को दे रखा है sine x equal to root three by two. अब ये हो गई मेरी एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, यहां पर कांस्टेंट टर्म भी है और एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी है विद अ वेरिएबल x। चलिए अब कैसे सॉल्व करना होता है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन को। सिंपली अगर मैं बोलूं, मैं बोल सकता हूं sine x is sine pi by three और x मैं बोल दूं equal to pi by three. हो गई मेरी इक्वेशन सॉल्व। पर एक और बच्चा उठकर आया, बोला सर साइन जो sine pi minus pi by three भी तो रूट थ्री बाई टू होता है, तो आपने x को टू पाई बाई थ्री क्यों नहीं बोला? तो मेरे पास कोई जवाब नहीं था देने के लिए। बच्चा बिल्कुल सही कह रहा है कि टू पाई बाई थ्री पे भी sine three root three by two होता है। अब इस बात से आया concept of principal solutions and general solution. चलिए, तो ये थी बात। अब हमने साइन एक्स का कर्व पढ़ रखा है, कुछ इस तरीके का होता था साइन एक्स का कर्व।
मेरी ड्राइंग थोड़ी बेकार है तो आप एडजस्ट करना बच्चों। ये होता था zero, pi, two pi and so on. अब लेट सपोज ये है पाई बाय थ्री, तो मुझे तो साफ साफ दिख रहा है after a particular interval, after a interval of two pi values repeat हो रही हैं। देख लीजिए आप, आगे जाएंगे ऐसे ऐसे और आती जाएंगी, और यहां पर भी आ रही है। तो बच्चों वो सारी, और सिमिलरली अगर मैं इसको यहां पर एक्सटेंड करूं तो यहां पर मुझे वैल्यूज मिलती जाएंगी रूट थ्री बाई टू। तो क्या इसका मतलब ये नहीं हो गया किसी एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन के लिए infinite number of solutions possible हैं। जो बच्चा बोलता है कि पाई बाय थ्री सॉल्यूशन है वो भी ठीक है, जो बोलता है टू पाई बाय थ्री वो भी ठीक है, और जो बोलता है two pi plus two pi by three या फिर पाई बाय थ्री वो भी ठीक है, क्योंकि एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन के इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हो सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे। अब बच्चों, अब ये दूर करने के लिए ये कंफ्यूजन कि भाई कोई बच्चा बोल रहा है पाई बाय थ्री, कोई टू पाई बाय थ्री, कोई कोई एंगल, कोई कोई एंगल, तो मैथमेटिशियंस ने जनरल और प्रिंसिपल सॉल्यूशंस को इंट्रोड्यूस किया। इनका मतलब क्या था? वो सारे सॉल्यूशंस जो जीरो से टू पाई के बीच में लाए करेंगे वो कहलाएंगे प्रिंसिपल सॉल्यूशंस। और अगर, अगर मैं एक ऐसा सॉल्यूशन लिख दूं जिसके अंदर जितने भी ये इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हैं वो सारे कवर हो जाएं, तो उसको मैं बोलता हूं जनरल सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट टॉपिक है मेरा जनरल सॉल्यूशन पे, चलिए डिस्कस करते हैं जनरल सॉल्यूशंस। जैसा कि अभी हमने एक क्वेश्चन देखा था sine x equal to root three by two, isn't it possible कि sine x equal to root three by two लिखो या फिर sine पाई बाय थ्री लिखो, sine x equal to root three by two लिखो या sine equal to sine pi by three लिखो, एक ही बात है। तो हर जो भी साइन एक्स के सामने कोई नंबर होगा तो मैं उसको साइन की टर्म्स में लिख पाऊंगा और अंदर कोई एंगल लिख दूंगा। अगर मुझे जनरल Solution निकालना है और मुझे इस फॉर्म में गिवन है sine x equal to sine y, तो जनरल Solution जो हो जाएगा वो हो जाएगा x equal to n pi plus minus one की पावर एन वाई। सर ये कैसे लिख दिया आपने? तो चलिए एक का डेरिवेशन भी कर लेते हैं। हमें बेसिकली तीन जनरल Solution पढ़ने हैं। क्यों तीन ही पढ़ने हैं? फंक्शन तो छह होते हैं, वो भी बात करेंगे, और अगर एक बता दिया तो बाकी दो आप इजीली खुद से भी डिराइव कर पाएंगे। तो चलिए, वैसे डेरिवेशन कहीं नहीं आएगा, पर फिर भी अपनी नॉलेज के लिए हमें ये बात पता होनी चाहिए, तो चलिए डिराइव कर लेते हैं इस बात को। अब देखिए, साइन एक्स को my equal to sine y है, तो मैं इसको लिख सकता हूं sine x minus sine y. और अगर मैं इस बात को, अगर मैंने आइडेंटिटी पढ़ रखी है sine x minus sine y, जो कि होती है two cos x plus y by two sine x minus y by two equal to zero. अब भाई टू तो इक्वल टू जीरो हो नहीं सकता, या तो जीरो होगा ये या जीरो होगा ये। तो चलिए, कॉस अगर x plus y by two equal to zero है, या फिर होगा sine x minus y by two equal to zero. तो कॉस के अंदर अगर कोई एंगल है वो जीरो कब होता है? तो बच्चों वो जीरो होता है अगर जो कॉस के अंदर वाला एंगल है वो इक्वल हो जाए odd multiple of pi by two पर। Odd multiple of pi by two पर कॉस का जीरो होता है, ये बात हमने पहले ही पढ़ी थी। अगर जो एंगल x प्लस वाई है odd multiple of pi by two हो जाए तो कॉस की वैल्यू जीरो आ जाएगी। सिमिलरली अगर मैं बात करूं साइन की, तो वो कब जीरो होता है? अगर x minus y by two equal to हो जाए एन पाई, तो ये भी जीरो हो जाता है। यहां से मैं x को लिख सकता हूं two n plus one pi minus y, और यहां से मैं x को लिख सकता हूं Two n plus two n pi plus y. क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, two n plus one pi minus minus one की power two n plus one y, और सिमिलरली इसको two n pi plus minus one की पावर टू एन वाई। हमें समझ नहीं आया अभी। चलिए अब एन की कोई भी वैल्यू डालिए, ये जो चीज है ये तो ऑड ही रहेगी, तो माइनस आएगा ही आएगा, तो ऊपर माइनस ही तो था, ये जो टर्म है माइनस ही तो थी। अब n की कोई भी वैल्यू डाल दीजिए, ये माइनस जरूर आएगा। सिमिलरली यहां पर n की आप कोई भी वैल्यू डाल दीजिए, ये प्लस ही रहेगा, क्योंकि टू एन है तो टू का मल्टीपल बन जाएगा, माइनस वन की पावर टू का multiple is always even, that is one. Even मतलब साइन जो है नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा। चलिए अब मैंने ये लिख दिया और ये टर्म भी लिख दी। अब मैं इसको कंबाइंड करके लिखता हूं। देखिए x equal to n pi plus minus one की पावर एन वाई। अब इसके अंदर सारे तो ये वाले केसेस कवर हो गए और सारे ये वाले केसेस कवर हो गए। देख लीजिए, चेक कर लीजिए। n की वैल्यू डालता हूं वन तो मुझे मिलता है पाई माइनस वाई, तो मुझे मिल जाएगा ये वाला सॉल्यूशन। और अगर मैं डालूं टू तो मुझे मिल जाएगा टू एन पाई ये वाला सॉल्यूशन। तो इसके अंदर ऊपर वाले दोनों सॉल्यूशंस कवर हो गए। तो ये हो गया मेरा एक जनरल सॉल्यूशन। तो अगर कहीं पर भी आपको लिखा दिखे sine x equal to sine y और आपसे बोला जाए कि जनरल सॉल्यूशन निकालो, तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना, आपको n pi plus minus one की पावर एन और y की वैल्यू लिखकर दिखा देनी है। तो ये होता है जनरल सॉल्यूशन। सिमिलरली अगर मैं बात करूं, ये था साइन का, अगर आ जाए कॉस का तो cos x equal to cos y, तो x equal to two n pi plus minus y. अब सबसे बड़ी बात यहां पर बच्चों जो है, जो n है बिलोंग्स टू इंटीजर। Z एक ऐसा सेट होता था जो Z एक इंटीजर्स का सेट होता है। इंटीजर्स मतलब नॉन फ्रैक्शनल नंबर्स, जो फ्रैक्शन में ना हो, चाहे वो नेगेटिव भी हो सकते हैं, जीरो भी हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकते हैं। Minus four, minus three, zero, one, two, these all are integers. अब z जो होता था, ये हमने sets में पढ़ा था, z जो होता था सेट ऑफ इंटीजर्स होता था। तो यहां पर जो n है सेट ऑफ इंटीजर है। सिमिलरली ये हो गया cos के लिए जनरल सॉल्यूशन, और यहां पर भी n जो है सेट ऑफ इंटीजर्स है। जब भी आप एक जनरल सॉल्यूशन लिखेंगे तो n belongs to integer ये आपको मेंशन करना पड़ेगा, वरना इसके मार्क्स कटते हैं। चलिए ये तो बात थी साइन एक्स की, कॉस एक्स की। अब बात करते हैं tan x की। Tan x equal to tan y, तो x equal to n pi plus y, ये हो गया जनरल Solution फॉर tan, और n belongs to फिर से इंटीजर। चलिए, ये तो बात थी सर, आपने जनरल Solution बता दिए, प्रिंसिपल Solution बता दिए। अब इनका इंप्लीमेंटेशन देख लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा आपसे sine x equal to root three by two. तो sine x equal to sine pi by three लिख सकता हूं मैं। अब मुझसे जनरल Solution पूछा जाता है कि जनरल Solution बताइए इसका। तो देखिए, इसको मैंने लिख दिया sine x equal to sine pi by three. तो जो बच्चों x equal to pi by three है, ये है प्रिंसिपल Solution. और अगर मुझे जनरल Solution लिखना है, एक बात और यहां पर मैं ऐड करना चाहूंगा, जो जनरल सॉल्यूशंस होते हैं उसके अंदर प्रिंसिपल सॉल्यूशंस भी एडेड होते हैं। जनरल Solution एक बड़ा सेट है जिसके अंदर साइन के सारे के सारे जितने भी इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हैं सारे कवर हो जाते हैं। और प्रिंसिपल Solution वो Solution होते हैं जो जीरो से टू पाई के बीच में होते हैं। तो अगर मुझे लिखना है इसका प्रिंसिपल जनरल Solution, तो जनरल Solution क्या हो जाएगा, x इक्वल टू, क्योंकि मैंने पढ़ा था साइन के लिए होता है n pi plus minus one की पावर n, और y की वैल्यू यहां पर क्या है, y की वैल्यू है pi by three, pi by three. तो ये हो गया मेरा general solution for this equation. चलिए अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। Sin x equal to minus root three by two, find general solutions.
minus sine pi by three. अब बच्चों जब भी आपको माइनस दिखे, जैसा कि इस क्वेश्चन में है, तो आपको क्या करना है, माइनस को बाहर अभी कंसीडर करके जो उसके पीछे कांस्टेंट वैल्यू लिखी है that is root three by two, उसकी जगह साइन पाई बाय थ्री लिख दीजिए। अब अब मेरा काम क्या है, ये माइनस हटाना, क्योंकि मैंने कुछ sine x equal to sine y के तो पढ़े हैं, पर मैंने sine x equal to minus sine y इसके जनरल सॉल्यूशन की स्टडी नहीं की है। तो अब मेरा काम है माइनस को हटाना। अब माइनस को मैं कैसे हटा सकता हूं? माइनस को मैं हटा सकता हूं कि जो ये वैल्यू है मैं इसको नेगेटिव कर दूं। तो देखिए करना क्या होता है, इसको मैं लिख सकता हूं साइन पाई बाय थ्री की जगह sine pi plus pi by three. मैंने पाई प्लस क्यों लिखा? क्योंकि मुझे साइन से कॉस में चेंज नहीं करना, तो इसलिए या तो पाई लिखूंगा या टू पाई लिखूंगा। और क्योंकि प्रिंसिपल सॉल्यूशन की बात करनी है तो मैं टू पाई भी नहीं लिख सकता, क्योंकि प्रिंसिपल सॉल्यूशन होता है जीरो से टू पाई के बीच में, तो इसलिए मैंने लिखा पाई। अब आगे प्लस क्यों लिखा, माइनस क्यों नहीं लिखा? क्योंकि बच्चों मुझे ये नेगेटिव हटाना है। नेगेटिव हटाना है का मतलब है जो इसकी वैल्यू आनी चाहिए वो आनी चाहिए नेगेटिव, क्योंकि नेगेटिव इंटू नेगेटिव हो जाएगा पॉजिटिव, तो इसलिए मैंने लिखा प्लस, ताकि एंगल जो है थर्ड क्वाड्रेंट में चला जाए, और थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर साइन होता है नेगेटिव। अब अब मैं इस साइन को लिखूं ना लिखूं एक ही बात है। क्यों एक ही बात है? क्योंकि ये जो एक्सप्रेशन है ये अपने आप से नेगेटिव दे देगा, ये वाला नेगेटिव अभी कवर कर देगा। या तो मैं लिखूं minus sine pi by three, या फिर मैं लिखूं sine pi plus pi by three, ये one and the same thing. तो माइनस कैसे हटाना है ये मैंने आपको समझाया। आप सिंपली अगर आप इस चीज में कंफर्टेबल नहीं है तो आप सीधा वो वैल्यू लिखिए, इस स्टेप को मिस कर कर, इस स्टेप को मिस करके आप सीधा वो वैल्यू लिखिए जहां पर जो साइन की वैल्यू है वो minus root three by two मिलती है। चलिए अब मैंने नेगेटिव को हटा दिया, तो ये आ गया मेरा sine x sine four pi by three. तो मेरा जो प्रिंसिपल सॉल्यूशन हो गया वो क्या हो गया, फोर पाई बाय थ्री। मुझे चाहिए जनरल सॉल्यूशन, तो मेरा जनरल सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, X equal to n pi plus minus one की power n four pi by three. ऊपर आ जाते हैं, यहाँ पर हम एक बात लिखना भूल गए थे, n belongs to integer. Similarly यहाँ पर n belongs to integer. तो ये हो गया मेरा जनरल सॉल्यूशन। तो इसी तरीके से आपको सारे निकालने हैं। अभी हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे तो आपको और क्लियर होगा। अब यहाँ पर एक सवाल और उठता है, सर आपने साइन के बता दिए जनरल सॉल्यूशन, कॉस के बता दिए, टेन के बता दिए, कॉट, कॉसेक और सेक ने क्या पाप किए हैं उनके क्यों नहीं बताए? तो इसका जवाब है बच्चों, अगर मैं कॉसेक्स के जनरल सॉल्यूशन लिखने हैं तो मैं उसको साइन में कन्वर्ट कर सकता हूं। कॉसेक्स का रेसिप्रोकल होता है साइन। मान लीजिए अगर कॉसेक दे रखा है टू, तो इसको मैं लिख सकता हूं sine equal to one by two, x ले लेते हैं इसे, और इसके जनरल सॉल्यूशन जो होंगे वही जनरल सॉल्यूशन होंगे इसके। तो कॉसेक्स को मैं साइन में बदल के कर सकता हूं, कॉट को मैं टेन में और सेक को मैं कॉस में बदल कर कर सकता हूं। तो इसलिए हमें बस ये तीन याद करने हैं, बाकी तीन के डिराइव हो जाते हैं। चलिए, ये थी बेसिक क्वेश्चंस की बात। अब अगर मैं एग्जाम्पल नंबर देखूं, अगर मैं ध्यान दूं एग्जाम्पल 23 पर, that is sine two x minus sine four x plus sine six x. हमें सिंपली बोला हुआ है, हमें यहां पर कुछ प्रूव नहीं करना, हमें बोला है सॉल्व कर दो बस इसे। तो चलिए कर डालते हैं इस जैसे क्वेश्चन को सॉल्व। ये एग्जाम्पल नंबर 23 था, मैंने गलती से 24 लिख दिया। चलिए अब फिर से बात आती है, सर इसको कैसे सॉल्व करें, आपने तो बस साइन एक्स इक्वल टू कुछ कांस्टेंट ऐसा समझाया है, ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें? तो पहला काम यहाँ पर होता है इसको कुछ इस तरीके से सॉल्व करना कि बस एक एक्सप्रेशन बच जाए। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। अब देखिए फिर से मुझे वो दो एंगल सिलेक्ट करने हैं जिनका मैं एवरेज निकालूं तो तीसरे एंगल के बराबर है। तो वो दोनों एंगल हैं टू एक्स और सिक्स एक्स, क्योंकि two x plus six x by two होता है फोर एक्स। तो चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। तो इसको मैं लिख सकता हूं sine two x plus sine six x minus sine four x. तो ये क्या हो जाएगा, two sine c plus d by two तो हो जाएगा four x, cos c minus d by two minus sine four x equal to zero. तो two sine four x cos of minus two x minus sine four x. अब मुझे पता है क्योंकि cos of minus theta is cos theta, तो मैं इसको माइनस को नेग्लेक्ट भी करके इस तरीके से लिख सकता हूं। अब यहां पर मुझे दिख रहा है कि साइन फोर एक्स जो है कॉमन है, तो निकाल देते हैं। अब, अब इसके आगे ये सॉल्व नहीं होगा, क्या करूं मैं अब? अब देखिए बच्चों, या तो होगी ये टर्म जीरो या होगी ये टर्म जीरो, तो चलिए दोनों को जीरो इक्वेट करके आंसर निकालते हैं। या तो होगा साइन फोर एक्स जीरो या होगा two cos two x minus one zero. तो ये जीरो कब होता है? अब ये जीरो होता है बच्चों अगर मैं sine four x equal to simply लिखूं साइन जीरो, तो इसके जन, प्रिंसिपल जनरल Solution क्या हो जाएंगे? Four x equal to n pi plus minus one की पावर एन वाई, और वाई है जीरो, तो सिंपली एन पाई आ गया। और मुझे ये बात पता है जब भी पाई का मल्टीपल होता है वहां पर साइन जीरो होता है, तो यहां से आ गया x equal to n pi by four. Cos two x equal to हो गया one by two, cos two x equal to cos pi by three. अगर मैं यहाँ जनरल Solution प्रिंसिपल Solution की बात करूँ ये पाई बाय थ्री हो गया। तो अगर मैं बात करूं जनरल Solution की, तो मैंने आपको क्या बताया था, कॉस का जो जनरल Solution होता है वो होता है x इक्वल टू, अब यहाँ x नहीं, यहाँ टू एक्स है। पहले मैं यहाँ पे जनरल Solution लिख देता हूँ, x equal to two n pi plus minus y. तो x equal to two x, x क्योंकि टू एक्स के बराबर है, two n pi plus minus y क्या है यहाँ पर पाई बाय थ्री, और x equal to n pi plus minus pi by three.
तो ये हो गए बच्चों मेरी x की ये वैल्यूज। पर यहाँ पर यहाँ पर हमने एक छोटी सी गलती कर दी, जब टू यहाँ पर आएगा ये सिक्स हो जाएगा। तो ये हो गई बच्चों मेरी x की वैल्यू। पर यहाँ पर मैंने फिर से मेंशन नहीं किया कि n कहाँ पर बिलोंग करेगा, तो n will belong to in set of integers. तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन सॉल्व। चलिए अब बच्चों बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that is example number 24। ये दोनों एग्जाम्पल डिस्कस करने का क्या मोटिव था, क्योंकि ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए सॉल्व करते हैं question number 24। Two cos two x plus three sine x equal to zero, equal to zero. अब देखिए मैं cos स्क्वायर को या तो अब मैंने ऐसे फॉर्मूले पढ़े हैं sine x equal to sine y का general solution, cos x equal to cos y का, पर मैंने कहीं पर भी ऐसा नहीं पढ़ा कि cos x equal to sine y ऐसे वाले। तो हम पहले या तो साइन को cos में कन्वर्ट कर लेंगे या cos को साइन में। यहाँ पर cos स्क्वायर x है और मुझे पता है sine square x plus cos square equal to one होता है, तो मैं cos स्क्वायर x को साइन स्क्वायर में कन्वर्ट करूंगा। तो टू इसको मैं लिख सकता हूँ one minus sine square x plus three sine x, two minus two sine square x plus three sine x equal to zero. तो बच्चों अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो ये हो गया two sine square x minus two minus three sine x equal to zero, और इसको मैं लिख सकता हूँ साइन स्क्वायर एक्स। तो अगर आपको कंफ्यूजन है साइन एक्स को आप टी मानकर क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व कर लीजिए कुछ इस तरीके से कि इसको मैं लेट साइन एक्स भी टी, तो two t square minus two minus three t हो गया। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, two t square minus three t minus two Minus four t plus t minus two, तो टू टी कॉमन आया, टी माइनस टू, यहाँ पे माइनस वन कॉमन आया, टी माइन सॉरी यहाँ पे प्लस वन कॉमन आया, t minus two equal to zero. तो इसको लिख सकते हैं हम two t plus one and t minus two equal to zero. अब साइन, अब टी की वैल्यू हम सिंपली लिख देते हैं, टी हमने अज्यूम किया था साइन एक्स को, तो two sine x plus one sine x minus two. फिर से मेरे पास आ गए दो सॉल्यूशन, या तो ये पार्ट जीरो होगा या ये पार्ट जीरो होगा। तो चलिए कर डालते हैं, two sine x plus one zero होगा या तो, या sine x minus two zero होगा। अब यहां से तो आ गया sine x equal to two, क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हमें पता है साइन एक्स की जो रेंज होती है वो होती है minus one two one, two तो हो ही नहीं सकता। तो अब हमें जो बेसिकली निकालने हैं वो निकालने हैं sine x equal to minus one by two के। तो फिर से मैं जो मैंने आपको तरीका बताया था माइनस हटाने का, साइन वन बाय टू होता है पाई बाय सिक्स पे, तो pi plus pi by six. तो यहां से जो जनरल सॉल्यूशन आए वो आए x equal to n pi plus minus one की power n seven pi by six. तो ये आ गया मेरा general solution for this question. चलिए आगे बढ़ते हैं अपनी एक्सरसाइज पर। तो एक्सरसाइज 3.4 का देखते हैं question number one, tan x equal to tan x equal to root three. इसको मैं लिख सकता हूं tan x equal to tan pi by three, क्योंकि tan pi by three is root three. और अगर मैं बात करूं अब जनरल सॉल्यूशन की, मुझसे पूछा क्या गया है, प्रिंसिपल एंड जनरल सॉल्यूशंस। तो देखिए प्रिंसिपल Solution हो गया पाई बाय थ्री या फिर 60 डिग्री। और अगर जनरल Solution मुझसे पूछा जाए तो tan के लिए होता है जनरल Solution, जब मैं यहाँ पर आपको एक बार फिर से रिकॉल करवा देता हूँ, tan x equal to tan y होता था तो जनरल Solution हो जाता था x equal to n pi plus y। तो यहाँ पर फिर से हम बात करते हैं, जनरल Solution क्या हो जाएगा, x equal to n pi और y क्या है हमारा पाई बाय थ्री। तो ये हो गया मेरा जनरल Solution. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है cot x equal to minus root three. तो इसको कैसे सॉल्व करें, क्योंकि मैंने cot x का कोई जनरल Solution नहीं बताया और ना ही हमें पढ़ना है, तो हम पहले इसे लिख सकते हैं tan x equal to minus one by root three और tan x equal to minus tan one by root three होता है पाई बाय सिक्स पर। अब यहाँ पर माइनस हटाने के लिए मुझे एक नया तरीका लगाना पड़ेगा। बेसिकली मुझे पाई प्लस या पाई माइनस लिखना है, ये डिपेंड करता है मुझे किस क्वाड्रेंट में एंगल चाहिए। अब ध्यान देंगे, अगर मैं tan pi plus pi by six लिख दूँगा, ये तो भाई पॉजिटिव होता है क्योंकि ये एंगल हो गया थर्ड क्वाड्रेंट में और थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर tan होता है पॉजिटिव, तो मुझे यहाँ पर tan pi minus pi by six लिखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मुझे एंगल अब सेकेंड क्वाड्रेंट में मिल जाएगा और सेकेंड क्वाड्रेंट के अंदर tan होता है नेगेटिव, तो मैं इसको लिख सकता हूं tan pi minus pi by six. मैं दोबारा बताता हूं आपको ये बात। सबसे पहले मैंने माइनस को बाहर रखा, अब मुझे कुछ ऐसा करना है कि माइनस हट जाए। माइनस हटाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, या तो मुझे पाई प्लस करना, pi plus pi by six लिखना पड़ेगा या pi minus pi by six. अब डिपेंड करता है मुझ पे, ये लिखना है या ये लिखना है। अगर मैं ये लिखूँगा एंगल हो जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट का, क्योंकि ये होता है 180 प्लस 30 210 डिग्री, तो 210 हो गया थर्ड क्वाड्रेंट का एंगल, और ये हो गया 150, ये हो गया सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल। तो मुझे tan के अंदर ऐसा एंगल पुट करना है जो आंसर नेगेटिव आए। अगर मैं ये डालूँगा थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर tan होता है पॉजिटिव, तो मैं नहीं डाल सकता क्योंकि नेगेटिव नहीं मिलेगा, तो इसलिए मैंने ये डाला।
समझे बच्चों? चलिए अब बढ़ते हैं आगे। Tan 5 pi by 6, अब ये तो हो गया x equal to 5 pi by 6 general solution, और x equal to, अगर मैं बात करूं x equal to n pi plus, क्या निकाला था मैंने, सॉरी यहां पे हमने इसे जनरल लिख दिया पर ये प्रिंसिपल सॉल्यूशन होगा, और जनरल सॉल्यूशन क्या हो जाएगा हमारा 5 pi by 6 is the general solution. तो ये था बच्चों हमारा general solution for the question number 3। चलिए अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्या है question number 6? Cos 3x plus cos x minus cos 2x equal to 0। ऐसा हमने अभी साइन में भी किया था, फिर से cos में भी देख लेते हैं। Cos 3x plus cos x minus cos 2x equal to 0। फिर से मुझे वो दो एंगल सिलेक्ट करने हैं जिसका एवरेज जो आए थर्ड एंगल के बराबर। यहां तो वो एज इट इज लिखे ही हुए हैं, तो इसको मैं कन्वर्ट कर देता हूं। Cos A plus cos B क्या होता था? 2 cos A plus B by 2 cos A minus B by 2 minus cos 2x equal to 0। तो ये हो गया cos 2x cos x minus cos 2x equal to 0, cos 2x 2 cos x minus 1 equal to 0। तो या तो होगा cos 2x equal to 0 या फिर होगा 2 cos x minus 1 equal to 0। यहां से आया 2x should be 2n plus 1 pi by 2 और x equal to 2n plus 1 pi by 4। या तो x होगा ये एंगल या फिर cos x equal to 1 by 2 और 1 by 2 होता है यहां पर थोड़ा सा चेंज हम करेंगे बच्चों। Cos x होता है cos pi by 3, तो x equal to two n pi plus minus pi by 3। यहां मैंने डायरेक्टली आपको ये लिखकर दिखा दिया, पर अगर आप इस तरीके से भी करेंगे तो भी यही आंसर आएगा, आप करके देख लीजिए। तो चलिए, ये था बच्चों क्वेश्चन नंबर 6, और यहां पर मैं साथ साथ लिख दूं n belongs to z, n belongs to z। तो ये सॉल्व हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर 6। सॉल्व करते हैं हम क्वेश्चन नंबर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का, क्वेश्चन नंबर 8। अब क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है, चलिए देखते हैं question number 8। Sec square two x is equal to one minus tan two x. तो इसका मुझे जनरल सॉल्यूशन बताना है। इसमें मैंने आपको sec square टू एक्स क्या था question, is equal to one minus tan two x. तो फिर से या तो मुझे सेक में कन्वर्ट करना पड़ेगा या टेन में। तो चलिए मैं टेन में कर देता हूं। तो वन plus tan square theta होता है हमारा सेक स्क्वायर थीटा। तो ये आ गया मेरा one plus tan square two x और ये आया one minus tan two x. तो यहां से वन से वन तो कैंसिल, तो tan square two x plus tan two x equal to zero. Tan two x अगर मैं कॉमन निकालूं तो आएगा tan two x plus one equal to zero. या तो ये जीरो या ये zero. Tan two x equal to zero या फिर tan two x plus one equal to zero. अब देखिए, अगर tan two x equal to zero तो मैं सिंपली लिख सकता हूं two x equal to n pi, क्योंकि जब जब साइन जीरो तब तक टेन भी जीरो, तो two n equal to n pi और एक्स क्या आ गया एन पाई बाय टू, और यहां से tan 2x क्या आया, यहां से आया माइनस वन, तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, tan two x equal to minus tan pi by four और tan two x equal to tan pi minus pi by four. तो tan two x equal to tan three pi by four. तो जनरल Solution की बात करूं तो इसके two x equal to two n pi plus minus sorry plus y, तो थ्री पाई बाय फोर, तो x equal to n pi plus three pi by eight. तो ये हो गया मेरा जनरल Solution. तो बच्चों यही था इस एक्सरसाइज के अंदर। बेसिक चीजें जो मुझे याद रखनी है वो है तीन, जो कि sin x के लिए क्या जनरल Solution होता है, tan x के लिए क्या जनरल Solution होता है और cos x के लिए क्या जनरल Solution होता है। इन तीनों बातें अगर मुझे याद है तो मैं किसी भी, किसी भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन का जनरल Solution निकाल सकता हूं। एक बात और याद रखने वाली है, जनरल Solution के अंदर ही होते हैं principal solutions. Principal solution general solution के अंदर होते हैं। जनरल Solution से हम प्रिंसिपल Solution को निकाल सकते हैं। फिर अगर हमें कहीं पर भी एंगल दिखते हैं sin two x plus sin four x plus sin six x या फिर tan two x, tan four x, tan six x, हमेशा हमें वो दोनों ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कंसीडर एक साथ करने हैं जिन दोनों का एंगल्स का एवरेज निकाल कर थर्ड के बराबर हो। और अगर हमें tan या फिर sec, जैसा कि हमने क्वेश्चन किया, अगर अलग-अलग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दे रखे हैं तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें उन्हें सेम में कन्वर्ट करना है और उसके बाद सॉल्व करना है। अगर मैं लास्ट क्वेश्चन में देखूं, क्वेश्चन नंबर 8, मैंने इसको tan 2x में tan में कन्वर्ट कर दिया। अब या तो मैंने बोला कि tan 2x zero होगा या tan 2x plus one zero होगा, और बिल्कुल सही बात है। अगर दो इक्वेशन है x plus y equal to zero है, ये जीरो कब कब पॉसिबल है, या तो ये जीरो हो जाए या फिर ये जीरो हो जाए या फिर दोनों जीरो हो जाए। इन दोनों में जो कंडीशंस हमने ली हैं, हमने दोनों जीरो वाली को इंक्लूड करा है। तो पहले मैंने एक सॉल्व किया जब मैंने फर्स्ट वाले को जीरो माना तो मैंने ये सॉल्यूशन निकाला, और जब मैंने दूसरे वाले को जीरो माना तो मैंने ये सॉल्यूशन निकाला और फिर उसे लिख दिया कंबाइन करके। या तो x हो सकता है n pi by two या फिर x हो सकता है n pi plus three pi by eight. अब बच्चों, अब यही था इस एक्सरसाइज के अंदर। अगर आपको इस वीडियो से किसी भी तरीके का कोई डाउट आया हो या आपको कोई भी कोई नया क्वेश्चन पूछना हो किस, किसी दूसरी एक्सरसाइज या किसी दूसरी बुक से, तो आप हमसे चैट पे पूछ सकते हैं। आपको जल्दी से जल्दी बेस्ट सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा और उससे भी अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है तो आप फिर से पूछ सकते हैं, हम आपको उससे भी अच्छा सॉल्यूशन प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में कोई भी डाउट हो वो भी आप पूछ सकते हैं। Till time take care, thank you so much.